असम के चावल की मांग विदेशों में बढ़ती दिखाई दी है। असम की मुख्य फसल धान है। यहाँ धान की कई किस्मों का उत्पादन होता है, जो अपने स्वाद और गंध के कारण लोकप्रिय है। इन्हीं गुणों की वजह से देश के अंदर असमिया चावल की एक अलग पहचान है, जिसमें चावल की कुछ किस्मों को जीआईटी टैग भी दिया गया है। इनमें से कुछ असमिया चावल दुबई में जगह बनाने में सफल रहे हैं, जिसके तहत कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण यानी एपीडा के सहयोग से बीते दिनों असमिया चावल की एक खेप दुबई को निर्यात की गई है। अपीडा के किसानों की बाजार तक पहुंच प्रदान करने के प्रयास के तहत चावल की ये खेप दुबई भेजी गई है। अपीडा के प्रयास के तहत असमिया चावल की 10 लाख मीट्रिक टन की खेप बीते दिनों चेन्नई बंदरगाह से दुबई भेजी गई है, जिसमें राज्य के चावल की दो प्रमुख किस्में जोहा और एजुंग शामिल हैं। जानकारी के मुताबिक असम के नलबाड़ी और कामरूप जिलों के किसानों ने जोहा चावल शिपमेंट प्रदान किया, जबकि कामरूप जिले ने एंजू किस्म का भी निर्यात किया है। चावल की इस खेप को अपीडा के अध्यक्ष एम अंगमुथु ने हरी झंडी दिखाई। असम में असमिया चावल की किस्म जोहा को अपनी विशेषताओं के कारण जीआई टैग मिला हुआ है। यह अन्य गुणवत्ता विशेषताओं के मामले में बासमती जैसी अन्य सुगंधित चावल की किस्मों से अलग है, लेकिन जोहा चावल अपने स्वाद, सुगंध और अनाज की विशेषताओं के लिए प्रसिद्ध है। अपीडा के अधिकारियों के मुताबिक विदेशों में इसकी भारी मांग है। वहीं अपीडा के अध्यक्ष की माने तो उन्होंने कहा है कि अनुकूल जलवायु और मिट्टी की स्थिति के कारण असम और अन्य पूर्वोत्तर क्षेत्र के राज्यों में लगभग सभी कृषि और बागवानी फसलें उगाई जाती हैं। अंगमुथु के अनुसार इस क्षेत्र से निर्यात बढ़ाने के अवसर हो सकते हैं, क्योंकि अधिकांश पूर्वोत्तर राज्य भूटान, बांग्लादेश, म्यांमार और चीन जैसे देशों के साथ सीमा साझा करते हैं और ऐसे में वहां पर चावल की डिमांड बढ़ सकती है। Bureau report, market times TV.